जय हिंद। इस वीडियो में हम बात करेंगे motherson sumi कंपनी के बारे में। देखिए, motherson sumi के बारे में बात करने से पहले थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड जान लेते हैं ताकि बातें समझने में आसानी होगी। पहले इसका पूरा नाम था motherson sumi कंपनी के इस नाम से जाना जाता था और ये कंपनी ऑटो पार्ट्स तो वायर बनाने का काम करती थी। लेकिन इसी साल इसका डीमर्जर हो गया। डीमर्ज होने के बाद कंपनी दो भागों में बट गई। एक का नाम हो गया Samvardhana मदरसन इंटरनेशनल लिमिटेड और अभी यह कंपनी ऑटो पार्ट्स बनाने का काम करती है। और दूसरी कंपनी का नाम रखा गया Motherson Sumi wiring India limited और ये कंपनी वायर बनाने का काम करती है। उम्मीद करता हूँ अब आप बात समझ पा रहे होंगे। तो अभी हम लोग जिस कंपनी के बारे में बात कर रहे हैं उसका नाम है Samvardhana मदरसन इंटरनेशनल लिमिटेड। ये कंपनी ऑटो पार्ट्स गाड़ियों के स्पेयर्स बनाने का काम करती है। देखिए, इस कंपनी का भी मार्केट कैप है लगभग तैंतालीस हज़ार करोड़ के आसपास, यानी कि लार्ज सेगमेंट की कंपनी है। और शेयर प्राइस देखेंगे तो लगभग चौंसठ रुपये के आसपास आज के दिन का इसका शेयर प्राइस है। लेकिन जब आप इस ग्राफ में देखेंगे तो देखिए, इसी साल जनवरी में इसने तकरीबन एक सौ अड़तीस रुपये के आसपास अपना हाई लगाया था और वहाँ से देखेंगे तो शेयर प्राइस कंटिन्यू डाउन आया। डाउन आने के बाद मार्च से लेकर सितंबर तक यह कंसोलिडेट किया और सबको उम्मीद था कि कंसोलिडेशन से निकलने के बाद शेयर प्राइस ऊपर जाएगा, जो कि सामान्यतः ऐसा ही होता है। लेकिन कंसोलिडेशन से बाहर निकलने के बाद इसका प्राइस पर फिर से डाउन आने लगा और अभी डाउन आ आकर आ गया है तिरसठ रुपये पचास पैसा तक, यानी कि हो सकता है अभी और नीचे जाए। अब समझिए इसके पीछे की वजह क्या है उसको समझिए। देखिए, हम लोग जानते हैं सबसे जो पहला कारण है इसके प्राइस के डाउन आने का वो है इसका पुअर सेल्स ग्रोथ। कंपनी का सेल्स अच्छा नहीं हो रहा है। दूसरा है हाई एक्सपेंसेस। देखिए, स्पेयर पार्ट्स बनाने का कंपनी काम करती है तो ये तो एक तो कॉस्टली पड़ता है और कंपनी है चलाना है तो खर्चे तो कम होंगे नहीं, खर्चे तो धीरे धीरे बढ़ेंगे ही। लेकिन दिक्कत यह है कि कंपनी जितना कमा नहीं रही उससे अधिक खर्चा कर रही है। और यहाँ देखेंगे ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन कंपनी का कम होकर सिर्फ छः परसेंट रह गया है। अगर इसको आसान भाषा में आपको समझाएं तो इसका मतलब होता है कि यदि कंपनी सौ रुपये का सेल्स करती है तो उस पर सिर्फ छः रुपये ही प्रॉफिट कमाती है। ये पहले दस रुपये के आसपास था, मतलब दस परसेंट था। और दूसरी बात, जब इस सब कम कम हो रहा है, सेल्स भी कम हो रहा है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी कम हो रहा है, तो जाहिर सी बात है प्रॉफिट भी कम होगा ही। तो प्रॉफिट भी कंपेरेटिवली देखेंगे पिछले क्वार्टर से, कुछ क्वार्टर से, तो कंपनी का कम ही हुआ है। अब हम लोग को इस बार क्वार्टर टू का जो रिजल्ट आने वाला उसको इंतजार करना चाहिए। अब इस कंपनी के प्राइस के यदि नीचे आने के कुछ और फैक्टर्स के बारे में बात करें तो यहाँ देखेंगे जापानी इन्वेस्टर्स ने इस कंपनी के लगभग बारह करोड़ शेयर्स कुछ समय पहले सेल किए थे, जिसका असर अब इस कंपनी के स्टॉक पर, इस शेयर प्राइस पर देखने को मिल रहा है। दूसरी बात यह है कि ऑटो पार्ट्स जो होते हैं, जिस जो चीज़ ये कंपनी बनाने का काम करती है, ये काफ़ी एक्सपेंसिव होता है, आपको पता है, और इनका प्राइस है स्पेयर पार्ट्स का धीरे धीरे बढ़ते ही जा रहा है, वो तो कम नहीं हो रहा है। इसके मार भी यह कंपनी झेल रही है। और जो वायरिंग वाला कंपनी का बिजनेस था, वायरिंग में इतना खर्चा नहीं लगता है, वो थोड़ा प्रॉफिटेबल बिजनेस था, लेकिन वो बिजनेस चला गया motherson sumi के पास। अब motherson sumi के पास प्रॉफिट वाला बिजनेस चला गया तो जो विदेशी निवेशक या जो हमारे देश के म्यूचुअल फंड इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट किए थे वो धीरे धीरे अपना इन्वेस्टमेंट मतलब कम कर रहे हैं, इसमें से निकाल कर इस कंपनी में अपना यानी कि motherson sumi में इन्वेस्ट बढ़ा रहे हैं।
और दूसरी बात, ये कंपनी हाई डिविडेंड भी पे करती है। भले देखिए इसका सेल्स ग्रोथ भले लो है, लेकिन कंपनी डिविडेंड देती है, तो ये तो जो इस कंपनी के इन्वेस्टर्स हैं उसके लिए अच्छी बात है। लेकिन जब कंपनी की कमाई नहीं हो रही उसके बावजूद भी कंपनी डिविडेंड दे रही है, तो इसका इफेक्ट भी कहीं ना कहीं इसके स्टॉक और शेयर प्राइस पर देखने को मिलेगा। अब सवाल ये है कि क्या हमें इस कंपनी के शेयर्स को बाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। देखिए अभी तो जाहिर सी बात है अभी बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसका जो शेयर प्राइस है वो डाउन ट्रेंड में है और कंटिन्यू डाउन जा रहा है। और अभी इसका पी देखेंगे तो वो भी लगभग सिक्सटी के आसपास है, जो काफ़ी हाई है। हालांकि सेक्टर का पी भी तिरपन है, लेकिन फिर भी सेक्टर के पी से अधिक है। यदि ये सेक्टर के पी से कम होता तो कुछ सोचा जा सकता था। हालांकि अभी आप क्वार्टर टू का रिजल्ट आने वाला है कंपनी का, क्वार्टर टू का रिजल्ट आने तक इंतजार कर लीजिए। यदि रिजल्ट अच्छा आता है तो उम्मीद है शेयर प्राइस ऊपर जाएगा, और जब ऊपर जाने लगेगा तो एक बार आर एस I check करके आप इसमें हल्का इन्वेस्टमेंट, मतलब वैसे तो शेयर बाजार में उतना ही इन्वेस्टमेंट करना चाहिए जितना रिस्क लेने के लिए आप तैयार हों, इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये अपडेट आपको पसंद आया होगा। मन में कोई भी डाउट है तो comment में जरूर पूछिए। और यदि आपके पास शेयर बाजार में इन्वेस्टमेंट करने के लिए डीमेट अकाउंट नहीं है तो आप Angel One के साथ अपना बेस्ट डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।